वीवर जरा सोचो कोई मॉडर्न जमाने की बीमारी का इलाज करने के लिए हज़ारों सालों से सो रही हुई मम्मी को ज़िंदा कर दें। कुछ ऐसा ही होता है इस औरत के साथ। पर क्या वो सारी खतरनाक मम्मी ज़िंदा होने के बाद उस औरत की बात मानेगी? ये तो जल्द से जल्द पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें एक बिजनेसमैन दिखाया जाता है, जो रास्ते पर चलते जा रहा था। तभी उस बिजनेसमैन को एक रूम में से काफ़ी अजीब तरीके की रोशनी दिखाई देती है और उन्हें देखने पर वो बिजनेसमैन एकदम से डर ही गया था। वो तो बिना टाइम वेस्ट किए वहाँ से भाग जाता है। दरअसल उस कमरे में एक बहुत ही बूढ़ा वैज्ञानिक रहता था, जिसका नाम मॉर्गन था। इतने सालों की research करने के बाद मॉर्गन का ये दावा था कि वो किसी भी मरी हुई चीज़ों को ज़िंदा कर सकता है। और अब मॉर्गन ने तो अपना एक्सपेरिमेंट टेस्ट करने के लिए रिचुअल्स परफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया था। और अब इन सारी चीज़ों के इफ़ेक्ट की वजह से पास ही वाले म्यूज़ियम में इतने सालों से रखा हुआ अंडा ज़िंदा हो जाता है। और अब उसके अंदर से एक उड़ने वाला डायनासोर निकल गया था, जो तेज़ी से उड़ते हुए सिटी की तरफ़ चले जाता है। उस डायनासोर ने तो एक गाड़ी पर हमला करके उसे नीचे गिरा दिया था और अब वो खतरनाक डायनासोर पूरी तरीके से आज़ाद था। अब हमें दूसरी तरफ़ एडल नाम की एक रिपोर्टर दिखाई जाती है और वो अभी इस वक्त इजिप्ट में मौजूद थी। एडल वहाँ पर एक ऐसे मम्मी को ढूंढ रही थी जो कि अपने जमाने में डॉक्टर हुआ करते थे। वो तो अपने कई लोगों के साथ वहाँ पर घूमने लगती है, पर तभी एडल को रास्ते में दो चोर मिल जाते हैं जिन्हें की मम्मी इसके पास जाने का रास्ता पता था। और अब एडल और बाकी सब पिरामिड के अंदर चले जाते हैं। कुछ ही दूर जाने के बाद उन्हें खजाने से भरा हुआ एक कमरा मिलता है, जिसे देखकर वो दोनों चोर खजाने को लेने चले गए थे। पर तभी अचानक से नीचे गिरने की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि ये खजाना श्रापित था। इसीलिए एडल और बाकी सब इस खजाने को ना छूते हुए मम्मी के बॉडी की तरफ़ बढ़ते जाते हैं। बहुत ज़्यादा सर्च करने के बाद एडल को वो मम्मी मिल गई थी, लेकिन वो उसे वहाँ से लेकर जाती तभी उस जगह पर एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है। उस पुलिस ऑफिसर के पूछने पर एडल ने ये बताया कि वो यहाँ पर एक मम्मी को लेने आई है। ये एक डॉक्टर की मम्मी थी जिसकी मदद से एडल अपनी बीमार बहन को ठीक करना चाहती थी। वो पुलिस ऑफिसर तो थोड़ा सा शॉक हो जाता है क्योंकि मरी हुई मम्मी कैसे उसकी बहन का इलाज कर सकती थी। तब जाकर एडल पुलिस ऑफिसर को मॉर्गन जैसे साइंटिस्ट के बारे में बताती है, जिसके पास ऐसी टेक्नोलॉजी थी जो मरे हुए को भी ज़िंदा कर देती थी। पर अब तो वो पुलिस ऑफिसर भी मॉर्गन को जानता था। पुलिस ऑफिसर कहता है कि मॉर्गन अब काफ़ी बूढ़ा हो चुका था, इसीलिए वो ऐसा कभी कर ही नहीं पाएगा। और अब वो पुलिस ऑफिसर एडल को गिरफ़्तार करने के लिए अपने आदमियों को भेज देता है, क्योंकि जो भी हो, एडल ने अपराध तो किया था, लेकिन एडल बड़ी चालाकी से उन्हें चकमा देकर उस मम्मी को वहाँ से लेकर नदी के रास्ते से निकल जाती है। और अब उसके पास वो डॉक्टर की मम्मी थी जो उसके बीमार बहन को ठीक कर सकती थी।
अब हमें वही बिजनेसमैन दिखाया जाता है जो कहानी की शुरुआत में मॉर्गन का घर देखकर डर गया था। उस बिजनेसमैन से कुछ पुलिस ऑफिसर पूछताछ कर रहे थे। वो बिजनेसमैन तो उन्हें उस रात हुई सारी चीजें बता रहा था कि कैसे उसने मॉर्गन नाम के एक साइंटिस्ट के घर में अजीब तरीके की रोशनी देखी। इतना ही नहीं, उस बिजनेसमैन ने तो वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा डायनासोर भी देखा था। लेकिन बिजनेसमैन की इन सारी बातों का पुलिस ऑफिसर भरोसा ही नहीं कर रहे थे। उन्हें लग रहा था कि ये सबको बेवकूफ बना रहा है। ये सारी बातें ज्यादा ना फैले, इसीलिए उन पुलिस वालों ने बिजनेसमैन को जेल में बंद कर दिया था। पर अब काफी देर हो चुकी थी। शहर में लगभग सारी जगहों पर उस डायनासोर के बारे में बात करना चालू हो गया था। अब तो सभी लोग इन सारी बातों से डरने भी लगे थे। जब ये बात वहाँ के पीएम को पता चलती है, तब वो अपने हेड पुलिस ऑफिसर को चेतावनी देता है कि वो इन सारे रूमर्स को जल्द से जल्द खत्म करें। अब दूसरी तरफ हमें एक साइंटिस्ट दिखाया जाता है जो अपने एक असिस्टेंट जॉन के साथ उसी म्यूजियम में आ गया था। वो दोनों तो वहाँ पर उस टूटे हुए अंडे को चेक कर रहे थे जो सालों से म्यूजियम में पड़ा हुआ था। उन्हें ये बात तो एकदम कंफर्म हो गई थी कि इस अंडे में से एक डायनासोर उड़कर ऊपर निकला है, क्योंकि ऊपर की छत भी टूटी हुई थी। यानी कि डायनासोर के बारे में जो अफवाहें यहाँ पर फैल रही हैं वो दरअसल रियल हैं। वो सारे पुलिस ऑफिसर्स भी वहाँ पर आकर जॉन और उस वैज्ञानिक से पूछताछ कर रहे थे, लेकिन अभी तक उन्हें भी पक्के सबूत नहीं मिले हैं जिससे कि वो सब ये दावा कर सके कि शहर में एक बहुत ही बड़ा डायनासोर घूम रहा है। जरूरत की कुछ इन्फॉर्मेशन ना मिलने की वजह से वो पुलिस वाले वहाँ से चले जाते हैं। अब हमें वो बूढ़ा वैज्ञानिक मॉर्गन दिखाया जाता है जिसके पास वो डायनासोर उड़ता उड़ता अपने आप ही आ गया था। दरअसल मॉर्गन ने अपने एक्सपेरिमेंट का यूज करके सिर्फ उस डायनासोर को जिंदा नहीं किया था, बल्कि वो डायनासोर मॉर्गन की बॉडी से कनेक्टेड था। मॉर्गन को समझ जाता है कि वो डायनासोर भूखा है, इसीलिए वो डायनासोर को कुछ खाने के लिए देता है। पर तभी उस जगह पर पुलिस वाले आ गए थे। मॉर्गन ने जल्द से जल्द उस डायनासोर को अपने कमरे में छुपा लिया होता है और अब वो पुलिस वाले मॉर्गन के घर की छानबीन करने लगे थे। तभी एक पुलिस ऑफिसर वहाँ पर रखे गए एक अंडे को खाने की कोशिश कर रहा था, जिसे कि उस डायनासोर ने देख लिया होता है। इसीलिए अब वो डायनासोर अंडे को खाने के लिए बाहर निकलकर सारी चीजें तबाह करने लगता है। देखते ही देखते वो डायनासोर तो उड़कर भाग गया था, पर अब उन सारे पुलिस ऑफिसर्स को ये तो पता चल जाता है कि वो डायनासोर असली में है। उन्होंने बिना कुछ सोचे मॉर्गन को गिरफ्तार कर लिया था। वहीं दूसरी तरफ हमें एडल दिखाई जाती है जो इजिप्ट से अपनी सिटी वापस आ गई थी। एडल ने तो अपने साथ उस डॉक्टर की मम्मी को भी लाया होता है, जिसे कि वो लेकर तुरंत ही अपने घर पर चली जाती है। वहाँ पर तो एडल की छोटी बहन थी जो पूरी तरीके से पैरालाइज होती है। वो तो जरा सा भी हिल नहीं पा रही थी और इसीलिए एडल ने अपनी बहन को ठीक करने के लिए उस डॉक्टर की मम्मी को यहाँ पर लाया था। और अब एडल मॉर्गन की हेल्प लेकर उस डॉक्टर की मम्मी को वापस से जिंदा कर देगी।
अब जॉन जो कि एडल को काफी पसंद करता था, वो एडल के लिए एक लेटर लिखता है जिसे कि वो चोरी छुपके उसके दरवाजे पर रख रहा था। पर अब एडल ने जॉन को देख लिया होता है, जिससे कि वो अंदर बुला रही थी। बातों बातों में एडल को ये पता चला कि मॉर्गन गिरफ्तार हो चुका है और अब कुछ ही दिनों में मॉर्गन को फांसी की सजा दी जाएगी। ये सुनकर एडल एकदम से डर जाती है, क्योंकि अगर मॉर्गन मर गया तो उस डॉक्टर की मम्मी कभी जिंदा ही नहीं हो पाएगी। इसीलिए अब एडल ने जॉन से उस जेल का एड्रेस पूछ लिया था, जो कुछ ही देरों में जल्द से जल्द वहाँ पर पहुँच जाती है। एडल ने तो खुद को एक वकील में कन्वर्ट कर लिया था, जो मॉर्गन के पास जाकर उससे बात करने लगी थी। मॉर्गन एडल को बताता है कि उसने अपने टेक्नोलॉजी का यूज करके एक मरे हुए डायनासोर के बच्चे को जिंदा कर दिया था। ये बात सुनकर तो एडल एकदम से खुश हो जाती है, क्योंकि मॉर्गन की ये टेक्नोलॉजी अभी तक काम कर रही थी। लेकिन मॉर्गन कहता है कि उसे कुछ ही दिनों में फांसी होने वाली है। एडल मॉर्गन को भरोसा दिलाती है कि वो उसे सही सलामत इस जेल से बाहर निकालेगी, पर ये सारी चीजें इतनी आसान तो नहीं होने वाली थी। अब वहाँ के जेलर ने एडल को पहचान लिया था, जिसे वो पकड़कर जेल से बाहर कर देते हैं। लेकिन एडल इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाली थी। दूसरे बार एडल जेल में खाना बांटने वाले का कॉस्ट्यूम पहनकर अंदर जाती है, लेकिन उसके बहुत ही अजीब बिहेवियर की वजह से उन लोगों ने एडल को तभी भी पहचान लिया था। पर अब एडल कैसे भी मॉर्गन को बाहर निकालना चाहती थी, क्योंकि अगर मॉर्गन बाहर नहीं निकला तो उसकी बहन कभी नहीं ठीक हो पाएगी। वो अलग अलग भेस बदलकर जेल के अंदर जाते रहती है, लेकिन वो हर बार पकड़ा जा रही थी। पर जब वो जेलर का कॉस्ट्यूम पहनकर अंदर जाती है तो उसे कोई भी पहचान नहीं पा रहा था। पर जब वो मॉर्गन के कमरे के पास आ गई थी, तब तो वहाँ पर कोई दूसरा ही कैदी मौजूद होता है। वो कैदी बता रहा था कि मॉर्गन को एक दूसरे जेल में ट्रांसफर कर दिया गया है, क्योंकि उसे जल्द से जल्द फांसी मिलने वाली थी। एडल तो काफी डर जाती है और अब वो जल्द से जल्द मॉर्गन को बचाने के लिए कुछ करना चाहती थी। एडल तो डायरेक्टली पीएम के पास पहुंच जाती है, जिससे वो मॉर्गन को बाहर निकालने की रिक्वेस्ट कर रही थी। पीएम एडल से कहता है कि वो इस बारे में जल्द से जल्द कुछ सोचेगा। तभी उस जगह पर वही उड़ने वाला डायनासोर आ गया था, जो देखते ही देखते पीएम पर हमला करने लग जाता है। लेकिन एडल ने कैसे भी करके पीएम को बचा लिया था। वो तो पीएम के ऊपर ही गिर गई थी। लेकिन जब पीएम के सिक्योरिटी गार्ड्स वहाँ पर आते हैं, तब उन्हें लग रहा था कि एडल ने ही पीएम पर हमला किया है और अब वो सारे लोग एडल को पकड़कर वहाँ से लेकर चले जाते हैं। यहाँ जॉन और वो साइंटिस्ट एक जगह पर होते हैं जहाँ पर उन्होंने उस डायनासोर को छुपा कर रखा था। जॉन उस डायनासोर को कुछ खाना खिला रहा था, जिससे कि उसका पेट भरा रहे और वो लोगों पर हमला न करे। सच में जॉन की ये तरकीब काफी अच्छी थी, क्योंकि इन सारे डायनासोर्स को टाइम टाइम पर बहुत ही ज्यादा भूख लगती है और अगर उनका पेट भरा रहेगा तो वो इंसानों पर हमला ही क्यों करेंगे। वहाँ दूसरी तरफ एडल एकदम परेशान होती है, लेकिन जब वो जॉन का दिया हुआ लेटर पढ़ रही थी, जिसमें जॉन ने लिखा था कि उसे इस बारे में पता है कि वो डायनासोर कहाँ पर है, ये पता चलने के बाद तो एडल तुरंत ही जॉन के पास पहुंच गई थी।
एडल तो वहाँ पर उस बड़े से डायनासोर को भी देखती है और अब धीरे धीरे एडल ने उस डायनासोर से दोस्ती करना स्टार्ट कर दिया था। और अब एक दिन एडल उस डायनासोर के ऊपर बैठकर उस जगह की तरफ उड़ने लगती है जहाँ पर मॉर्गन को फांसी दी जा रही थी। लेकिन सही टाइम पर एडल वहाँ पर पहुँच जाती है और मॉर्गन को अपने साथ उसी डायनासोर पर बिठाकर वापस जॉन के यहाँ पर लेकर आ जाती है। जॉन का वो सीनियर साइंटिस्ट मॉर्गन को काफी पहले से जानता था, यहाँ तक कि वो दोनों काफी अच्छे दोस्त भी हुआ करते थे। पर अब एक पुलिस ऑफिसर वहाँ पर आ जाता है जिससे कि उस बड़े से डायनासोर को मारने की अनुमति दी गई थी। पुलिस ऑफिसर तो बिना कुछ सोचे उस डायनासोर पर फायर कर देता है और अब डायनासोर को वो गोली लग गई थी। ताजुब की बात ये थी कि मॉर्गन को भी उसी टाइप की चोट लगती है। जैसा कि हमें पता है कि मॉर्गन ने जब उस डायनासोर को बनाया था तब वो सिर्फ जिंदा ही नहीं हुआ था, बल्कि मॉर्गन के बॉडी से कनेक्टेड था और अगर वो डायनासोर मर गया तब मॉर्गन भी नहीं बचेगा। सच में वो घाव इतना गहरा था कि मॉर्गन अपनी आखिरी सांसें ले रहा होता है। एडल तुरंत ही मॉर्गन को अपने घर पर लेके आ जाती है। मॉर्गन एडल से कहता है कि उसके घर में जितनी सारी पुरानी चीजें होंगी वो उसे तुरंत लाकर जमीन पर रख दे। एडल तो जल्द से जल्द ये करना स्टार्ट कर देती है और अब मॉर्गन ने अपनी स्पिरिचुअल पावर का यूज करते हुए उन सारी चीजों को हवा में उड़ाना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन अब अगले ही मोमेंट में मॉर्गन की जान चली जाती है, जिसकी वजह से वो डायनासोर भी मर गया था। लेकिन मॉर्गन ने तो मरते मरते अपना काम कर दिया होता है। वहाँ की सारी चीजें हवा में उड़ती ही रहती हैं। और अब थोड़ी देर बाद वो मम्मी जिंदा हो गई थी। जिंदा होने के बाद वो डॉक्टर की मम्मी एडल से पूछती है कि उसकी बहन को आखिरकार क्या हुआ। एडल बताती है कि कुछ सालों पहले जब वो और उसकी बहन टेनिस खेल रहे थे तब गलती से बॉल लगने की वजह से एडल की सिस्टर के सर में उसका हेयर पिन घुस गया था, जिससे कि उसका पूरा बॉडी एकदम से पैरालाइज हो जाता है। तभी वो डॉक्टर मम्मी एडल से कहता है कि वो दिमाग से रिलेटेड चीजों का इलाज नहीं करता, उसकी स्पेशलाइजेशन सिर्फ नॉर्मल बीमारियों को ठीक करने के लिए है। लेकिन मॉर्गन ने जब वो स्पेल पढ़ा तब आसपास की सारी मम्मी जिंदा हो चुकी होंगी और उनमें से कुछ मम्मीज ऐसे होंगे जो शायद से एडल की बहन को ठीक कर सकते थे। इसीलिए अब एडल अपनी बहन को लेकर पास ही वाले म्यूजियम में चली जाती है, जहाँ पर वो सारे मम्मीज एकदम से जिंदा हो चुके थे और अब वहाँ पर उन लोगों ने सबसे पावरफुल मम्मी को जिंदा कर दिया था। जब उन्हें पता चलता है कि एडल ने ही उन सभी को जगाया है तब वो सब एडल की मदद करने के लिए रेडी हो गए थे। अब एडल उन मम्मीज को अपनी बहन का इलाज करने के लिए कहती है। उन मम्मीज ने तो बिना टाइम वेस्ट किए अपनी एंशिएंट नॉलेज का यूज करते हुए एडल की बहन को ठीक करना स्टार्ट कर दिया था और अब पता नहीं कैसे एडल की बहन एकदम से नॉर्मल हो जाती है। वो तो अब पूरी तरीके से एकदम हिल डुल पा रही थी, यानी कि उन मम्मीज के पास डॉक्टर्स का जो नॉलेज था वो बहुत ही ज्यादा यूनिक और पावरफुल होता है।
और अब जब वो सारे मम्मीज एकदम से जिंदा हो गए थे तब वो एकजुट होकर निकल पड़ते हैं पूरी सिटी में सैर करने के लिए। सब कुछ नॉर्मल होने के बाद जॉन भी एडल के साथ अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ाता है और अब वो दोनों एक छुट्टी मनाने के लिए टाइटैनिक नाम के एक बोट पर जाते हैं। और इसी के साथ हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो गई थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज comment सेक्शन में बता देना। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, सी या।